Shoot होने के बावजूद TV की ये Actresses कुछ इस तरह से मनाती हैं नवरात्रि। व्रत रखने से लेकर पूजा पाठ करने तक इन Stars ने बताया क्यों है नवरात्रि का त्योहार उनके लिए खास। आखिर नवरात्रि को लेकर इन Stars ने क्या कहा, जानने के लिए देखें First India Telly की ये Report. वेल, navratri सिर्फ डांडिया गरबा और नए कपड़ों की सजधज का जश्न नहीं होता, बल्कि व्रत और पूजा पाठ का त्योहार भी होता है। ये वो मौका होता है जब आम आदमी से लेकर जाने माने सेलेब्स भी मन और तन की शुद्धि करते हैं। ऐसे में इस खास मौके पर आइए जानते हैं कि कौन-कौन से सेलेब्स नवरात्रि में व्रत रखते हैं और इस बार के त्यौहार को लेकर वो कितने ज़्यादा उत्साहित हैं। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है मोनालिसा का। भोजपुरी फिल्मों में और नमक इश्क का नज़र जैसी सीरियल्स में अपनी बेहतरीन एक्टिंग से सभी का दिल जीतने वाली मोनालिसा हर साल नवरात्रि को Celebrate करती हैं। वो हर साल व्रत रखती हैं। इस त्यौहार को लेकर मोनालिसा का कहना है कि मूल रूप से बंगाली होने के नाते दुर्गा पूजा और नवरात्रि का बचपन से ही अपना एक गजब आकर्षण रहा है। जब छोटे थे तो लगता था कि उल्लास और शक्ति से भरपूर इस पर्व पर नए-नए कपड़े मिलेंगे, चाचा मामा हमें गिफ्ट देंगे। तब हम कोलकाता में रात भर माँ दुर्गा के पंडालों में घूमा करते थे। पूरी रात टपरियों पर खान पान का जश्न चला करता था। अब कोविड के दो साल बाद कोलकाता में दुर्गा पूजा की रौनक लौट आई है। एक्ट्रेस ने बताया कि इस बार वो और उनके पति विक्रांत सिंह राजपूत कोलकाता में ही हैं और इस बार पूरे शहर की एनर्जी देखने के लायक है। मोनालिसा ने कहा कि मेरा ससुराल यूपी में है, तो जब से मेरी शादी हुई है मैं नवरात्रि का व्रत ज़रूर रखती हूँ। नवरात्रि के पहले दिन हमारे घर पंडित जी आते हैं, पूजा होती है। मैं निर्जला व्रत रखती हूँ। एक दिलचस्प बात बताऊँ, जब भी मेरा उपवास होता है मेरी शूटिंग ज़रूर होती है, मगर माँ दुर्गा मुझे उपवास में काम करने की शक्ति देती हैं। अगला नाम है हिमानी शिवपुरी का। सीरियल हप्पू की उल्टन पुलटन में अम्मा का रोल प्ले करने वाली हिमानी शिवपुरी को आखिर कौन नहीं जानता। हिमानी हम आपके हैं कौन, कुछ कुछ होता है जैसी सुपरहिट फिल्मों में भी काम कर चुकी हैं। ऐसे में नवरात्रि को लेकर एक्ट्रेस का कहना है कि हमारे ज़्यादातर व्रत उपवास किसी न किसी कारण होते हैं। अब जैसे नवरात्रि में मौसम बदल रहा होता है तो ऐसे में बॉडी को डिटॉक्सीफाई करना ज़रूरी होता है। मैं जानती हूँ कि एक कलाकार के लिए एक्टिंग और शूटिंग जैसे हेक्टिक काम के बीच व्रत करना मुश्किल होता है, मगर मैं सालों से नवरात्रि के उपवास करते आई हूँ। मुझे याद है ऑस्ट्रिया में मैं टिप्स की एक फ़िल्म की शूटिंग कर रही थी और मेरी नवरात्रि की उपवास थी। तब स्पॉट बॉय लगातार मुझे फ्रूट्स और जूस लाकर दे रहा था। अपने देश में तो साबूदाने की खिचड़ी भी बना सकते हैं, मगर विदेश में उपवास में फलों का ही सहारा रहता है। पहले मैं पूरे नौ दिन उपवास रखती थी, मगर अब डायबिटीज़ की मरीज़ होने के कारण पहला और आखिरी उपवास ही रख पाती हूँ। उपवास के दौरान हप्पू की उल्टन पलटन की शूटिंग होगी। अगला नाम है मिताली नाग का। वेल, एक्ट्रेस मिताली नाग को जी टीवी के सीरियल अफसर बिटिया से फेम मिला है, जिसमें वो कृष्णा राज का रोल प्ले करती थीं। मिताली भी माँ दुर्गा की भक्त हैं। नवरात्रि को लेकर एक्ट्रेस ने बताया कि मैं उस वक्त कॉलेज में थी जब मैंने नवरात्रि के व्रत रखने शुरू किए थे। तब से मैं पहला और आखिरी उपवास ज़रूर रखती हूँ। जिन दिनों मैं शूटिंग कर रही होती हूँ उन दिनों फलहार लेती हूँ, मगर जब शूटिंग या काम नहीं कर रही होती तब मैं निर्जला उपवास रखती हूँ। हर नवरात्रि पर मैं दुर्गा सप्तशती का पाठ करती हूँ। ये पाठ मेरे अंदर ऊर्जा भर देता है। अष्टमी पर मैं कन्याओं को घर बुलाकर उनका पूजा करती हूँ और उन्हें खिलाती पिलाती हूँ। अगला नाम है शुभांगी आत्रे का। भाभी जी घर पर हैं कि Angori Bhabhi यानी एक्ट्रेस शुभांगी आत्रे भी पिछले तीन साल से नवरात्रि का व्रत रखते आ रही हैं। शुभांगी ने नवरात्रि को लेकर कहा कि पूरे नौ दिन मैं उपवास रखती हूँ और मैं अनाज और तामसी भोजन से दूर रहती हूँ। इन नौ दिनों में फलहार और साबूदाने की खिचड़ी का सेवन करती हूँ। मैं पिछले लंबे अरसे से भाभी जी घर पर हैं की शूटिंग कर रही हूँ और शूटिंग पर निर्जला व्रत संभव नहीं हो पाता, इसलिए मैं फलहार लेती हूँ ताकि डायलॉग बोलने और एक्टिंग करने की एनर्जी बनी रहे। मैं शक्ति में काफ़ी यकीन रखती हूँ और मुझे लगता है कि कई बार आप व्रत और उपवास के ज़रिए संयम और अनुशासन सीखते हैं। तीन सालों में मैंने जब से नवरात्रि पालने शुरू किए तब से लगातार शूटिंग रहती ही है, मगर मैंने देखा है कि माँ दुर्गा एक जादुई शक्ति देती हैं और मैं अपने उपवास को पूरी शिद्दत से कर ले जाती हूँ। मैं गरबा खेलना एंजॉय करती हूँ। इतना ही नहीं, कई इवेंट्स में जाकर भी गरबा खेलती हूँ। इस लिस्ट में अगला नाम है चारुल मलिक का। भाभी जी घर पर हैं और हप्पू की उल्टन पलटन में रुस्सा का रोल प्ले करने वाली चारुल मलिक भी हर नवरात्रि को खुशी-खुशी Celebrate करती हैं। एक्ट्रेस ने बताया कि जब मैं स्कूल में थी तब पूरे नौ दिन उपवास रखती थी। इसी दौरान एक बार चक्कर आ गया था। तब से मम्मी ने सख्ती से कहा कि मैं पहला और आखिरी उपवास रखूं और मैं सालों से उस नियम का पालन कर रही हूँ। सुबह उठकर मैं पानी पी लेती हूँ और फ्रूट्स पर निर्भर रहती हूँ। पूजा नियमित रूप से करती हूँ।
इन दो दिनों में मैं अनाज नहीं खाती। बहुत ज़्यादा भूख लगे तो उबला हुआ आलू खा लेती हूँ। मैं नवरात्रि में उपवास और पूजा पाठ के लिए पूरी तरह से तैयार हूँ। तो ये थी टीवी की कुछ Actresses जो कि हर साल नवरात्रि को बड़े ही धूमधाम से Celebrate करती हैं। ऐसे में जिस तरह से ये Actresses नवरात्रि को Celebrate करती हैं, उस पर आपकी क्या राय है? हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। टेलीविज़न की दुनिया से जुड़े हर एक लेटेस्ट खबरों से अपडेटेड रहने के लिए First India Telly को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें।